नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ purani bedsheet के पाँच आइडियाज़ जो बहुत ही फ़ायदेमंद हैं और जो आपके घर में बहुत ही ज़्यादा यूज़ भी होने वाले हैं। तो सबसे पहले मैंने अपनी एक बेडशीट का एक ये एक बॉर्डर टाइप में बना हुआ है, इसको मैंने कट कर लिया है। इसका जो मैंने मेजरमेंट यहाँ पे रखा है वो 21 बाय 16 का मैंने यहाँ पे रखा है। तो इसको मैंने पहले दो पीस इसके मुझे कट करने हैं, जो कि मैं इसमें से इस बॉर्डर के ही कट करूँगी। इसके बाद क्या करना है, हमें इनको सेपरेट सेपरेट अलग कर लेना है और इसके बाद हमें इनकी करनी है सिलाई। हमें क्या करना है, इसके तीन तीनों तरफ से हमें सिलना है। एक पार्ट हमें इसका खुला छोड़ना है जो कि इक्कीस इंच का होगा और बाकी तीनों इंच से हमें इसकी सिलाई लगा देनी है। फिर जहाँ से हमने दो कोने सिले हैं वहाँ पे चार चार इंच का हम गैप ले लेंगे, यानी कि नाप लेकर, और उसको हम कट कर लेंगे। जो हमने काटा है उसी को हम दूसरी तरफ रख के ना उसी नाप से दूसरी तरफ भी एक कट लगा देंगे, यानी कि उसको काट लेंगे। इसके बाद हमें ये बीच में से पकड़ लेना है, जो कि यहाँ से कट हमने लगाया ना, इस तरीके से देखिए आप, इसको बीच में से पकड़कर हम ऐसे कर लेंगे और सीधी सिलाई इसके ऊपर हम एक और लगा देंगे। दोस्तों जब हमने यही काम हमें दोनों तरफ करना है वहाँ, और फिर ऊपर से जो हमने कोना एक छोड़ा था ना उसको हम फोल्ड करके सिल लेंगे। ये जो दो पट्टियाँ मैंने यहाँ पे काटी हैं, जितनी लेंथ आपको चाहिए उसके अकॉर्डिंग काट लीजिए। मैंने बड़ी लंबी पट्टियाँ काटी हैं और थोड़ी चौड़ी भी काटी हैं, इनको मैं इस तरीके से फोल्ड करके और सिल दूंगी। दोनों पट्टियाँ मुझे इसी तरीके से सिल लेनी है। फिर हम ये मैंने दोनों पट्टियाँ सिल ली हैं। अब मुझे क्या करना है, जो मैंने थैला सा तैयार किया है ना, बैग मैं बना रही हूँ यहाँ पर, इसको मैंने बीच में से इस तरीके से साइड में से फोल्ड करके और इसका सेंटर निकाल लिया है। अब सेंटर मैंने निकाल लिया है, इसके हम इंच टेप से दो दो इंच का नाप ले लेंगे हम दोनों साइड। इस साइड भी दो इंच का नाप लेकर हम यहाँ पर निशान लगा देंगे, दो से ढाई इंच इसी के बीच में मैंने यहाँ पे इसको रखा है। एक तरफ निशान लगा दिया और दूसरी तरफ भी यही नाप से निशान लगा देंगे। और फिर ये हमें ना चारों चारों तरफ लगाना है, एक दो साइड तो एक तरफ की हो गई और दो साइड दूसरी तरफ की। इस तरीके से देखिए मैंने इसमें निशान लगा लिया है, दो दो इंच मैंने उसको डीप भी कर दिया है। अब ये जो पट्टी मैंने तैयार की थी इसको मैं इस तरीके से इसमें जोड़ दूंगी। थोड़ा सा फोल्ड मैंने इसमें कर दिया है नीचे से, जिससे कि फिनिशिंग अच्छी आए, और मैं कम से कम एक इंच के करीब इसको सिलूंगी।
और क्योंकि मुझे इसमें थोड़ा सा एक क्रॉस करके डिज़ाइन बनाना है तो आप देखिए इसी तरीके से मैंने इसे सिला है। इसको थोड़ा सा ऊपर ले गई हूँ और फिर इसको क्रॉस करके इसमें सिल देंगे जिससे कि ये मजबूत हो जाएगी। आप कितना भी इसमें भारी सामान रख लीजिए, कोई परेशानी नहीं होगी और बहुत मजबूत सिलाई इसमें लग जाएगी। इस तरीके से मैंने चारों को सिल ली। और अब आपका एक बैग तैयार हो गया है जो कि बहुत ज़्यादा मजबूत है और आपने बिल्कुल वेस्ट मटेरियल से इसे बनाया है। आप इसमें कितना भी भारी सामान रख सकते हैं। Idea नंबर टू, इसके लिए मैंने सेम कलर की ना दो पट्टियाँ काट ली हैं। इनका नाप जो मैंने रखा था छः बाय तीन का रखा था और सेम ही साइज़ में मैंने दूसरे कलर की पट्टियाँ काट ली हैं, कंट्रास्ट बनाया है। आप देखिएगा बहुत ही अच्छी और काम की चीज़ है। तो इसको मैंने इस तरीके से काट लिया है। कुल मिलाकर मैंने यहाँ पे एक पट्टी तो उस कलर की काटी है सेम साइज़ की छः बाय तीन, और दो पट्टियाँ मैंने दूसरे कलर की काटी हैं। यहाँ पर मैं दो पट्टियाँ और काट रही हूँ, दो पीस। तो ये मैंने पीस लिए हैं यहाँ पर तीन बाय चार के, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पर पीस कट कर लिया है। जो एक पीस मैंने काटा था उसमें मैं यहाँ पे पेस्टिंग चिपकाऊंगी। तो यहाँ पे पेस्टिंग हम आयरन की हेल्प से चिपका लेंगे, तो क्योंकि हीट होने से ना वो चिपक जाएगी अच्छे से और जो हम एक थैला बना रहे हैं ना उसमें एक मजबूती मिल जाएगी। ऐसा थैला आप बार-बार बनाने की कोशिश करेंगे, बार-बार बनाना चाहेंगे जैसा थैला हम बना रहे हैं, है ना। जो भी एक्स्ट्रा इसमें पेस्टिंग है उसको हम कट कर लेंगे। सारी पेस्टिंग साइडों की निकाल देंगे और जो हमारा फैब्रिक है, मेन फैब्रिक जो है, उसको हम फिनिशिंग से यहाँ पर निकाल लेंगे। बहुत ही आसान है, बहुत ही ईजीली आप इसे बना सकते हैं, बिल्कुल भी आपको कठिन नहीं, ये नहीं लगेगा। तो पेस्टिंग जो मैंने एक तरफ लगा दी इसमें और दूसरी तरफ जो मैंने फैब्रिक काटा है ना, ये इस तरीके का काटा है। तो अंदर बाहर दूसरा और अंदर दूसरा मैंने इस तरीके से, और चारों तरफ इसमें हम सिलाई लगा लेंगे। चारों तरफ से हमें सिलाई लगानी है, कोई भी हमें पोर्शन छोड़ना नहीं है, ध्यान दीजिएगा, क्योंकि हम इसे उल्टा सीधा नहीं करेंगे, बस चारों तरफ से हम इसको एक नीट सिलाई लगा देंगे, ठीक है, जो मैंने इसमें अब लगा दी। इसके बाद हम क्या करेंगे, मैंने दूसरा फैब्रिक लिया है जो कि मैं आपको बता रही थी ना, मैंने सेम लेंथ का काटा है, उसको मैं इसमें सिल दूंगी, एक तरफ से इसमें जोड़ दूंगी। जो मेरा मेन फैब्रिक है ना उसको हम सीधा रखेंगे और उसको जो हम पट्टी जोड़ रहे हैं उसको उसकी सीधी साइड नीचे करके सिल देंगे। और जो दो पट्टियां मैंने काटी थी उनको हम तीन साइड से अब हम इसे सिल लेंगे। इसको सिलने का क्या कारण है, तीन साइड से क्या रीज़न है, ये भी आप देखिएगा। बहुत ही मजबूत आपका ये थैला बनने वाला है। तो तीन साइड से सिल दिया मैंने। अब मैंने ना एक कार्डबोर्ड का पीस काटा हुआ है, वो पीस मैं इसके अंदर लगा दूंगी और जिससे कि इसको एक ना खड़े होने के लिए, स्टैंड करने के लिए एक मजबूती सी मिल जाएगी और यहाँ से इसको बंद कर देंगे। तो इस तरीके से मैंने इसको सिल दिया।
अब हमें क्या करना है ना, ये जो हमने लंबी पट्टी तैयार की है इसको मैं इसके नाप लूँगी चारों तरफ से कि भाई कितना मुझे इसमें से सिलना है, क्योंकि एक्स्ट्रा हो तो वो निकाल दीजिए, वरना मेरा बिल्कुल फिक्स ही बैठा था।
इसको यहाँ से सिलेंगे।
और साइड से पहले, सबसे पहले साइड से मैं इसमें सिलाई लगा लूँगी और सिलाई लगाने के बाद जो मैंने जिसके अंदर ऊपर से ये थोड़ा सा हम इसे एक हम थ्रेड इसके अंदर डालेंगे, उसको हम डालने के लिए इसको फोल्ड कर लेंगे, है ना।
तो ये मैंने पूरा ऐसे सिल लिया। अब मैं यहाँ पर इसको ऐसे ऐसे करके पूरा ही सिल
तो ये मैंने इसे फोल्ड कर लिया ऊपर से और इसमें नीचे से अब मैं ये पट्टी जो मैंने कार्डबोर्ड डाला था वो मैं इसमें लगा दूंगी। कार्डबोर्ड मैंने वो पट्टी मैंने इसमें लगा दी है, वो पीस इसमें जोड़ दिया है। अब ऊपर का जो मैंने नेफा तैयार किया था ना, उसमें हम होल करेंगे। देखिए कितना अच्छा ये लग रहा है, है ना, बिल्कुल लग रहा है ना मार्केट स्टाइल, तो बहुत ही प्यारा लग रहा है और बिल्कुल इजी बन गया है, बहुत कोई मुश्किल नहीं है, आप बना सकते हैं। अब ऊपर जो नेफा तैयार किया है उसमें मैं दोनों साइड दो दो होल करूंगी, जिससे कि धागा हम अपना डोरी इसके अंदर डाल सकें, है ना। तो ये आप चाहे कैंची से कर लीजिए, चाहे किसी भी चीज़ से इसमें आप छेद कर लीजिए। और एक मैंने पट्टी भी तैयार कर ली है इसको होल्ड करने के लिए। देखिए मैंने डोरी, डोरी भी डाल दी है और ये जो मैंने हैंडल टाइप में मैं बना रही हूँ ना, इसको भी मैं इसमें सिल दूंगी। और देखिए हमारा बैग कितना खूबसूरत बनके तैयार हो गया है। मैंने इसमें साइडों से इसको फिक्स ऑफ भी कर दिया है और ये बहुत ही प्यारा लग रहा है। आप चाहे इसमें कुछ भी सामान रख सकते हैं। ये देखिए ये कितना प्यारा लग रहा है और लग ही नहीं रहा कि हमने घर पे बनाया है, बिल्कुल ऐसा लग रहा है ऐसे मार्केट से लिया है। तो आप इस तरीके से और वेस्ट से बनाया है, आप भी बना सकते हैं। अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे आइडिया की तरफ, जो कि है कुशन बनाना। हमारी जो बेडशीट कुछ ऐसी होती है ना कि कहीं से बीच से उसका पोर्शन ख़राब हो जाता है और साइडों से अच्छी होती हैं, तो इसी तरीके से मैंने इसमें से एक दीवान का सेट था उसमें से इसे निकाल लिया। कुशन मैं आपको बनाने नहीं बता रही हूँ, मेजरमेंट नहीं बता रही हूँ, क्योंकि मैं पहले भी कई वीडियोस में बता चुकी हूँ। तो यहाँ पर बस मैंने सिंपल चार कुशन यहाँ पर मैंने बनाए हैं, थोड़ा अलग-अलग डिज़ाइन करके बनाया है। अगर आपको अच्छे लगे ना, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको कौन सा आइडिया सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। मेरे कुशन कवर देखिए सिल गए हैं, चार मैंने बनाए थे तो कंट्रास्ट में मैंने इस तरीके से इनको यहाँ पर लगा दिया है और ये बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। आपको कौन सा मेरा आइडिया पसंद आ रहा है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने चौथे आइडिया की तरफ। तो मैंने क्या किया ना, एक बेड शीट को एक साइड से फोल्ड कर लिया और फोल्ड मैंने कितना किया है, इसकी जो लंबाई मैंने ली है वो ली है थर्टी इंच और जो इसकी चौड़ाई ली है वो ली है मैंने दस इंच।
क्योंकि मैं इसका बना रही हूँ एप्रन, तो इसलिए मैंने इसको इस तरीके से लिया है और ऊपर से स्ट्रेट मैं इसको आ, कट कर लूँगी, है ना। तो बस, और जो साइडों में हमें होता है ना आर्म होल जैसे हम बनाते हैं, उस हिसाब से हमें थोड़ा सा कट करना है। और लंबी लंबी मैंने तीन पट्टियाँ यहाँ पर कट कर ली हैं। बहुत ही आसान है, बिल्कुल इजी है। सबसे पहले मैंने क्या किया ना, पट्टियों को ही जोड़ा है, पट्टियों को यानी कि तैयार कर लिया है, तो उनको फोल्ड करके हम तीनों पट्टियों को तैयार कर लेंगे। सबसे पहले मैंने यही काम किया। इसके बाद जो हमने जहाँ जहाँ से हमें अपने एप्रन को मोड़ना है वहाँ वहाँ से हम उसको मोड़ के तैयार कर लेंगे। चारों तरफ से हमारे कपड़े को हम मोड़ लेंगे। जहाँ से भी इसको हमें मोड़ना है, फिनिशिंग के साथ हम इसे थोड़ा थोड़ा सा अंदर की तरफ मोड़ लेंगे। और जो पट्टियाँ हमने तैयार की हैं ना, तो एक पट्टी तो हम ऊपर जोड़ देंगे, उसके पट्टी के दोनों सिरे हम अपने एप्रन में इस तरीके से ऐड कर देंगे, सिल देंगे। इसके बाद जो हमने आर्म होल तैयार किए थे ना, उसके किनारे पर, दोनों किनारों पर हम अपनी जो दो पट्टियां हमने अलग-अलग तैयार की हैं उन्हें हम यहाँ पर जोड़ देंगे और हमारा एप्रन तैयार है। अब आप इसको पहनकर खाना बनाइए, बर्तन धोइए, आपके कपड़े गंदे नहीं होंगे और ये बहुत ही अच्छा खूबसूरत लग रहा है। दोस्तों देखिए कितने हमने वेस्ट मटेरियल से कितनी काम की चीज़ बना ली है। अब बढ़ते हैं आइडिया नंबर फाइव की तरफ। तो जैसे भी हमारे पास कितने भी कई बार कॉटन की बेडशीट होती हैं, उनको कट करके थोड़ा सा किनारों से सिल कर हम उसे अपने किचन में यूज़ कर सकते हैं। छोटे-छोटे पीसेस में कट करके एक बॉक्स में रख लीजिए और जैसे ऑयल वगैरह या घी गिर जाता है तो उसको आप एक कपड़ा निकालिए छोटा सा पीस और उससे साफ़ करके और उसको आप फेंक सकते हैं, जिससे कि आपकी जो किचन की टाइल्स वगैरह हैं वो गंदी नहीं होगी और आपका किचन साफ़ रहेगा। दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।